प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का। देखिए, ये जो एट क्लास का scholarship जो बैच है 16 March से स्टार्ट होने जा रहा है, ठीक है। इस बैच से संबंधित जानकारी जो है आप लोगों को बताना मैं बहुत ज़रूरी समझ रहा हूँ, कारण कि जानकारी के अभाव में बहुत सारे बच्चों को मालूम नहीं हो पाता है कि आखिर ये चीज़ है क्या, ये किस चिड़िया का नाम है, इसमें इसकी इसकी तैयारी करने से क्या क्या फ़ायदे, क्या क्या लाभ जो है हमको मिल सकती है। देखिए, इसमें सबसे पहले अगर मैं जानकारी देना चाहूँ प्रॉफिट के संदर्भ में, तो इसमें छात्रवृत्ति जो है सरकार की तरफ से प्रत्येक बच्चे को जो एग्ज़ाम क्रैक कर देता है अड़तालीस हज़ार रुपया मिलती है, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूँ तो इसमें मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, ये जो है सब्जेक्ट की तैयारी जो है, तैयारी कहने का मतलब इसमें इस सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है। जब इन सारे सब्जेक्टों पर कमांड हो जाएगा तभी आप जो है इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। अगर मैं तुलनात्मक अध्ययन करके आपको बताऊं तो ये जो अमाउंट आप देख रहे हैं ना, अमाउंट के सामने या इसके सामने ये अमाउंट कुछ भी नहीं है। कारण कि आप जो अभी एट क्लास में, मैं फिर से इस पे जोर डाल डाल कर बोल रहा हूँ, एट क्लास में आप जो ये मैथ पढ़ रहे हैं, ये जो रीजनिंग पढ़ रहे हैं और साथ ही साथ जो जनरल नॉलेज या जनरल साइंस जो आप पढ़ रहे हैं, ये तमाम विषय आपको एलेवेंथ के बाद या ग्रेजुएशन के बाद जब कोई बच्चा या एस्पिरेंट सरकारी नौकरी की तैयारी करता है ना, इन्हीं विषयों को उसे पढ़ना पड़ता है। और जो बच्चा अभी से ही इसको पढ़ता है, मैं समझता हूँ वह बहुत ही लक्की बच्चा होता है, बहुत ही भाग्यशाली बच्चा होता है। कारण कि कारण कि हम लोग उस परेशानी को, समस्या को झेल चुके हैं। हमें पता है, अगर हमें ये पता है कि सरकारी नौकरी में इन सारी चीज़ों को, इन सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए मैं आप सभी अभिभावकों और बच्चों से अनुरोध करता हूँ कि आप जो है इस scholarship की तैयारी को जो अपने Coaching में विगत वर्षों से होता आ रहा है, आप इस Coaching संस्थान से जुड़े और अपनी तैयारी को सुचारू रूप से आगे बढ़ाएं, ठीक है। जो बैच जो है 16 March से शुरू होने जा रहा है। तो समय को देखते हुए मैं आप लोगों से अब अलविदा लेना चाहूँगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं आप सबसे।